आप जिसे वेस्टर्न कल्चर कहते हैं, क्या है? क्या भारत के कल्चर से, क्या भारत की संस्कृति से श्रेष्ठ धरती में किसी की संस्कृति हो सकती है? क्या भारत की सोच से बढ़िया सोच किसी की हो सकती है? भारत की सोच है वसुधैव कुटुंबकम। दुनिया को, केवल भारत भारत को ही नहीं, दुनिया के प्रत्येक देश को अपने परिवार का हिस्सा मानता है। जबकि China, America, Japan, London, Paris, कोई भी देश हो, ये एक देश दूसरे देश को व्यापारी दृष्टि से मानते हैं कि वो हमारा सबसे बड़ा बाजार है। चाइना कहता है कि भारत बहुत बड़ा बाजार है, अमेरिका कहता है भारत बहुत बड़ा बाजार है। दुनिया एक देश दूसरे देश को बाजार की दृष्टि से देखती है, लेकिन भारत दूसरे को परिवार की दृष्टि से देखता है कि ये बाजार नहीं, ये परिवार है, वसुधैव कुटुंबकम। इसलिए भारत से श्रेष्ठ संस्कृति किसी की हो सकती है क्या? इसलिए हिंदी है हम वतन है हिंदोस्तां हमारा। बोलिए भारत माता की भारत में रहते हो, भारत के गहरे प्रश्नों पर झांक कर देखना, भारत का इतिहास कितना श्रेष्ठ है, भारत का चरित्र कितना श्रेष्ठ है।
जय हो।
सारी दुनिया भारत की ओर बढ़ रही है। आश्चर्य होगा आपको, आज विदेशी लोग भारत में आकर के राम राम जप रहे हैं, कृष्ण कृष्ण जप रहे हैं। विदेशी महिलाएं आती हैं, माथे पर तिलक लगाती हैं। विदेशी महिलाएं आती हैं, वेस्टर्न कपड़े उतार कर साड़ी पहनती हैं, गले में तुलसी की माला पहनती हैं और रोज सवेरे सवेरे वृंदावन की परिक्रमा लगाती हैं और प्रभात फेरियां स्त्रियां निकाल रही हैं। विदेशी लोग भारत की संस्कृति से प्रभावित हो रहे हैं और भारत के लोग तुलसी की माला पहनने में संकोच करते हैं। कुछ लोग, महाराज जी तुलसी की माला पहनेंगे पड़ोसन हंसेगी, तिलक लगाएंगे पड़ोसी हंसेगा। हाँ, तुम झूठ बोलते हो कोई नहीं हंसता, छल करते हो कोई नहीं हंसता, कपट करते हो कोई नहीं हंसता, शराब पीते हो कोई नहीं हंसता, मांस खाते हो कोई नहीं हंसता, झूठ बोलते हो कोई नहीं हंसता, पर माथे पर तिलक और मुख पर राम और गले में तुलसी की माला धारण कर लो तो आपके अपने लोग हंसने लगते हैं। यही विडंबना है हमारी संस्कृति की, हमारे देश की, कि आज आप अपनी संस्कृति का पालन करते हैं, उसमें आपको शर्म आती है। लोग क्या कहेंगे? अरे लोगों का काम कहना, कहने दो। लोग कहेंगे, इसके डर से क्या हम अपना धर्म छोड़ दें, अपनी संस्कृति छोड़ दें?
माथे पर तिलक लगाना भारत के लोगों ने बंद कर दिया, अपनी शिखा रखनी बंद कर दी, राम राम बोलना बंद कर दिया, good morning, good night, good evening, good afternoon बोलना स्टार्ट। क्या फायदा गुड मॉर्निंग गुड आफ्टरनून बोलने से? ये भारतीय कल्चर नहीं। अब हमारे देश में अब India नहीं, हमारे देश के नाम को India अंग्रेजों ने दिया था, हमारे देश का नाम हमारी गीता में, पुराणों में India नहीं भारत नाम है। इसलिए अब हमारे देश के प्रधानमंत्री जी हमारे देश को क्या कह रहे हैं? India मत बोला करो, इसे भारत बोला करो। क्यों? क्योंकि अंग्रेजों ने तो गाली के नाम पर इस देश का नाम कि यहां इडियट लोग रहते हैं इसलिए India नाम दे दिया। हमारे देश का नाम India कब से पड़ा? जब से अंग्रेज आए। अंग्रेज के पहले देश का नाम India थोड़ी था। तो वो तो कहते थे यहां इडियट लोग रहते हैं जो आपस में ही लड़ते रहते हैं, आपस में ही लड़ोगे तो तुम्हें इडियट ही कहा जाएगा। हमारे देश में अंग्रेजों ने कौन सा नारा दिया? फूट डालो शासन करो। आपस में लड़ाया और तुम इडियट आपस में लड़ते रहे। वो कहते रहे इडियटों का देश, इसलिए India नाम दिया। और ये India एक गाली के तौर पर वो प्रयोग करते थे और बाद में आप लोगों ने से नाम बना लिया, India नहीं भारत कहो अपने देश को। भारत माता की भारत कहो, India नहीं।
जय हो।